जय श्री कृष्णा। सभी दर्शकों को मेरा आदर प्रणाम। आ, मेरी हिंदी आ, इतनी स्पष्ट नहीं है क्योंकि हिंदी मेरी मातृभाषा नहीं है, तो मैं आप सबसे अनुरोध करती हूँ कि आप मुझे क्षमा करेंगे अगर मुझसे कोई शब्दों के प्रयोग में गलती हो तो। धन्यवाद। आज हम आपसे एक महत्वपूर्ण विषय पर बातचीत करना चाहते हैं आ, और जो जो सच दुनिया में आसानी से आ, कोई भी चैनल पे या फिर न्यूज़पेपर में या फिर मैगज़ीन्स में या फिर पुस्तकों में कहीं पर भी आसानी से नहीं मिलता, वो सच मुझे भगवान जी की कृपा से मिला है, तो मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ। क्योंकि जो ये गूगल और ये यूट्यूब और जो भी हो, ये सारी मशीनें ऐसी हैं कि हमें सत्य से ज़्यादा से ज़्यादा दूर रखने की कोशिश करती हैं। थोड़ा अर्ध सत्य बता ही देती हैं, पर बाकी का सत्य हमें खोजना पड़ता है। तो इस वजह से जब बहुत सारी माताओं ने मुझे पूछा कि अपने बच्चों का पालन पोषण मैं जैसे करती हूँ उनको भी उसी तरह करना था, तो उन्होंने मुझे कांटेक्ट किया और ये बताया कि उनके बच्चे गेमिंग के एडिक्ट हो चुके हैं और वीडियो गेम्स एंड सारा दिन टीवी देखना या फिर सारा दिन जंक फूड खाना और पौष्टिक आहार ना लेना, तो ये सारी समस्याएं माताओं को बहुत आती रहीं। तो उन्होंने मुझे पूछा, तो मुझसे जितना बन पड़ा मैंने उनको बताया, पर जब मैंने डीप रिसर्च की तो मुझे ये पता चला कि शायद कहीं आ, हमारे परिवार में भी कुछ ऐसा तो नहीं हो रहा है, क्योंकि जो उन्होंने सिम्टम्स बताए थे कि कंसंट्रेशन ना होना और सफाई से ना रहना, ऑर्गेनाइज्ड वे में कुछ भी आ, ना रखना और गुस्सा होना या फिर कुछ ऐसी नेगेटिव चीज़ें, तो मैं सोचने लगी कि अरे ऐसा तो हमारे परिवार में भी होने लगा था आ, पिछले एक साल से, एक या दो साल ही ले लो आप। तो आ, मैं सोचने लगी कि हमारे परिवार में तो इतना वो नहीं होता है, पर थोड़ा-थोड़ा सा होने लगा था। तो मैंने जब ऑब्ज़र्व किया तो मुझे ये पता चला कि हमारे मस्तिष्क में प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स जैसे नाम की एक चीज़ होती है, वो यहाँ पर यहाँ पर फ्रंटल लोब में रहती है, हर मनुष्य को होती है। तो ये चीज़ जो है पाँच छः भागों में डिवाइडेड है, जिसका चार्ट मैंने अंग्रेज़ी में पूरा बना के रखा है और मैंने वीडियो भी डाली थी। पर मैंने सोचा कि हमारे हिंदी भाई बहनों के लिए जो हिंदी जानते हैं और अंग्रेज़ी नहीं जानते हैं या फिर उनको अंग्रेज़ी थोड़ी सी तकलीफ़ वाली चीज़ लगती है, तो इस वजह से मैंने सोचा कि मैं खुद कोशिश करके थोड़ा सा हिंदी में बोल लूँ। तो प्लीज़ आप मुझे माफ़ कर दीजिए अगर मेरी हिंदी आपको उटपटांग लगती है तो। तो वापस विषय पर आते हैं। बात यह है कि अगर प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स हमारा श्रिंक हो जाता है या डैमेज हो जाता है किसी वजह से, और ये वजह सारी ऐसी है कि आ, मैं एक एक करके आपको बताऊंगी। तो पहले मैं वजह बता दूं, ठीक। तो चलिए चार्ट देखने का समय आ गया। ये सारी चीज़ें जो भी आपको इन इन चित्रों में दिखाई देती हैं, इनमें से अगर कोई एक भी चीज़ की जाती है या फिर एक से ज़्यादा या फिर सभी, तो उस पे निर्भर करता है कि हमारे मस्तिष्क में कितना डैमेज हो चुका है। तो अगर थोड़ा सा डैमेज आप देख रहे हैं, सपोज़ कि आप भूल रहे हैं कोई चीज़, बार बार आप भूल रहे हैं, तो इसमें आपकी गलती नहीं है। आ, इसमें ये इनमें से कोई एक चीज़ आप करते होंगे जिसके वजह से आपको या आपकी यादाश्त काम नहीं कर रही, या फिर आप सुस्त होए जा रहे हैं, आपको फटीग की शिकायत होती है कि आप उठ नहीं पाते हो, थकान महसूस करते हैं आप, तो ये सारा हमारा ब्रेन से ही सिग्नल निकलता है। तो हमारे ब्रेन में ये सारे सिग्नल्स आने के कारण आ, स, अगर सिग्नल सही है तो मस्तिष्क, हमारा ब्रेन सही काम करेगा, अगर सिग्नल सही नहीं है तो ये गलत काम करेगा। तो अब इस सिग्नल को ख़राब करने में ये सारी चीज़ें जो इस चित्र में आप देख रहे हैं ज़िम्मेदार हैं। तो इस वजह से अगर इन चीज़ों को आप बंद कर दें, अपनी लाइफ से निकाल दें, कम्प्लीटली निकाल दें, एटलीस्ट कुछ चीज़ें तो कम्प्लीटली निकल ही सकती हैं। जैसे कि मेरी ज़िंदगी से ये कंप्यूटर अभी तो नहीं निकला है पूरी तरह, पर मैं निकालने की कोशिश ज़रूर करती हूँ। तो हमने, हमारे परिवार ने चार महीने से कंप्यूटर को हाथ नहीं लगाया था, तो हमारा दिमाग वापस ठीक से काम करने लगा। हमने देखा, वो ऑब्जर्वेशन हमने किया खुद। तो इस वजह से मैंने सोचा कि मैं ये वीडियो बना दूँ आप सबके लिए, ताकि आप भी इसका अनुभव कर सकें। तो मेरे हस्बैंड जब ऑफिस में काम करते थे पहले, हमारी शादी से पहले, that is बाईस साल पहले, वो कॉफ़ी बीस कप पिया करते थे। तो उनको बहुत तकलीफ़ महसूस होती थी, कॉफ़ी ना पियो तो तकलीफ़, कॉफ़ी पियो तो तकलीफ़। तो इसका मैं अलग वीडियो बनाऊंगी और वो भी आपसे बात करेंगे अपने बारे में। तो बाकी अभी कॉफ़ी हमारी शादी के बाद उन्होंने बिल्कुल बंद कर दी। तो उनको विड्रॉल सिम्टम्स बहुत होते थे, सर दुखना, गैस्ट्रिक होना और कई सारी चीज़ें। तो ये सारा कुछ उन्होंने बैटल किया। हमने बहुत भगवत गीता पढ़ी, भागवत पढ़ा, तो प्रभुपाद जी के रास्ते पर चले हम। और पर ऑफ कोर्स इस्कॉन से हमको वास्ता नहीं रखना, क्योंकि वो एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन हो चुकी है जो सिर्फ कॉरपोरेट तरीके से अपने आप को चलाती है और भक्ति से कई कोसों दूर भेज देती है लोगों को। इसीलिए हम सिर्फ प्रभुपाद जी का ही वो भगवत गीता का जो पर्पट है उसको पढ़ के हम अपनी ज़िंदगी चलाते हैं। बाकी और तो ये जो स्क्रीन है ये हमें बहुत डैमेज करती है। चाहे आप भजन ही देख लो स्क्रीन पर, अगर आप दिन रात सिर्फ भजन देख रहे हो और अपना डे टू डे का रूटीन जो है वो नहीं कर रहे हो, तो आपका दिमाग वैसे ही ख़राब होगा जैसे कोई बकवास गाने कोई देखता हो और सारा दिन वही देखता हो, तो उसका दिमाग तो डबल ही ख़राब होगा। पर जो भजन देखता है और वो भी स्क्रीन के ज़रिए देखता रहता है, सुनता रहता है, तो उसका भी दिमाग वैसे ही ख़राब होता है, क्योंकि हमारा जो प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स है वो सह नहीं पाता, आ, क्योंकि केमिकल का रिलीज़ होता है उसमें, डोपामीन होती है, और अगर आप भजन नहीं सुन रहे हो तो आपको आ, वही चाहिए होता है, तो ऐसे एडिक्शन हो जाती है। इसीलिए हमें अपना जीवन को एक रूटीन में ले आना चाहिए, और उस रूटीन के बाद जब हमें टाइम मिलता है तभी हमें भजन देखना चाहिए या फिर खुद गाना चाहिए। भजन देखने के लिए वो नहीं होता है, भजन को गाना चाहिए खुद, या फिर सुनना चाहिए कि कोई गाए और हम सुने, और भगवान जी के सामने खुद गाएं, चाहे सुर हो या ताल हो या सुर या ताल ना हो, कोई बात नहीं, पर भगवान जी को तो सिर्फ प्रेम की ही आवश्यकता है, जैसे हमको है। तो इस वजह से मैं आप सबसे ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप ज़्यादा यूट्यूब ना देखें। ऑफ कोर्स मैंने भी अपनी वीडियो इस यूट्यूब पर डाली है क्योंकि मुझे पता है सब लोग यूट्यूब देखते हैं। तो इस वीडियो के बाद कम से कम आप एक महीना अपने आप को एक व्रत में रखें कि एक महीना मुझे कोई भी वीडियो या फिर टीवी या लैपटॉप कुछ नहीं देखना। जो लैपटॉप से दूर रह पाएँ, क्योंकि जिनको वो ऑफिस का काम नहीं हो वो तो कम से कम कर सकते हैं घर पर। एंड uh, जो स्ट्रेस है, जैसे मैं आपको बताती हूँ, ये वाली स्ट्रेस की स्ट्रेस का चित्र है। कई लोग घर में उनको बहुत परेशानी होती है, पैसा कैसे कमाएं, बिल्स कैसे भरें, जॉब का क्या होगा, बिजनेस की क्या दशा है और फैमिली संतुष्ट है या नहीं है, और घर पर बीमारी, बच्चे, बच्चों की पढ़ाई और घर खरीदना, उसके लोन भरना और फिर टैक्सेस पे करना। अगर बिजनेस में बहुत बड़ी बिजनेस है तो उनके टैक्सेस होते हैं, और गरीब लोगों को तो अगला खाना ही उनको नहीं पता रहता है कि क्या खाएं क्या ना खाएं। और तो ये सारी चिंताएं जो हैं वो भी दिमाग को ख़राब कर देती हैं। सो ये एक फैक्टर रहा। कॉफ़ी वाला तो मैंने बता ही दिया आपको, और स्क्रीन, टीवी वगैरह, वो तो टीवी ऐसी चीज़ है जो हमारे ब्रेन को पूरा हाईजैक कर लेती है। वो उसमें प्रोग्राम जो आते हैं ना, वो सारे प्रोग्राम हमें एक ट्रांस स्टेट में ले जाते हैं। जब हम टीवी देखने बैठते हैं तो हमारा दिमाग काम ही नहीं करता, बिल्कुल सोचने की जो क्षमता होती है वो चली जाती है। और ये सारी चीज़ें हमें राजीव दीक्षित जी ने अपने हिंदी वाले वीडियोस में बहुत बताई हैं। तो हम आज, हमारे बीच आज वो नहीं है, पर आ, उनका शरीर नहीं है, पर वो ज़रूर हैं, वो हमारे हृदय में हमेशा रहेंगे। तो राजीव दीक्षित जी मैं कह सकती हूँ कि आ, मेरे प्रैक्टिकल गुरुजी रहे हैं। तो और एक चीज़, या जो बच्चे गेमिंग करते हैं तो उन बच्चों का जो डोपामीन होता है वो हाइट्स में चला जाता है, पूरी पूरी हाइट्स में। और ऐसा लगता है उनको कि बस अगर इसके बिना हम जी नहीं पाएंगे। तो अगर गेम बंद की तो बाकी उनको तो न खाने पीने से मतलब होता है, न पढ़ाई से, न आगे बढ़ने से, न ज़िंदगी में कुछ कर पाने से। तो उनको सिर्फ गेमिंग ही सब कुछ लगता है, क्योंकि उनका मस्तिष्क बहुत छोटा होता है और इस वजह से वो आ, वो श्रिंक होते होते उसी जगह पे रुक जाता है और फिर बाद में डैमेज भी हो जाता है। कई बच्चों ने अपने माँ बाप का कत्ल तक कर दिया है, उनकी हत्या तक कर दी है इस गेम के पीछे। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। और हालांकि हमारे घर में लैपटॉप और ऐसी ये कॉफ़ी तो हमारे घर में बंद ही है, पर ये जो लैपटॉप है वो चालू रहता है दिन में एक या दो घंटा। उस एक या दो घंटे में ही हमने इतना प्रभाव देख लिया कि हम भूल रहे थे, कुछ चीज़ों को हम भूल रहे थे, यादाश्त कम होने लगी थी और हमको समझ में नहीं आता था कि कुछ भी हम लोग अगर पढ़ाई करते थे तो एक किताब पढ़ने से वापस दोबारा पढ़नी पड़ती। तो मुझे तीन किताबें हाथ में आई, एक ग्लो किड्स, एक द शैलोज और तीसरी द वायर्ड चाइल्ड. तो ये सारी तीन किताबें हमको दो बार पढ़नी पड़ी समझने के लिए, तब जाके ये समझ में आया कि हमारे मस्तिष्क को हम आसानी से वो नहीं ले सकते हैं। ये एक कोई मजाक नहीं है। हमारी ज़िंदगी हमारे हाथ में तभी आती है जब हम इन चीज़ों का त्याग करें। और ये जंक फूड, जो बच्चे जंक फूड खाते हैं वो भी इसी प्रॉब्लम का शिकार होते हैं, क्योंकि जंक फूड में सारे वो केमिकल्स, प्रिजर्वेटिव्स वगैरह होते हैं। हमारे बेटे अभिज्ञ ने एक प्रेजेंटेशन बनाई है जो आप प्लीज़ आप देखिए, कीप डिसीज़ अवे। तो वो तो उसके लिए तो ना अंग्रेज़ी की ज़रूरत होती है ना हिंदी की, वो तो ऐसे ही देखते ही आप समझ जाओगे कि क्या चीज़ हमें खानी है क्या नहीं खानी है। और ये जो स्मार्टफोन की लत है ये सबको खा चुकी है, हर इंसान को एक स्मार्टफोन की लत ने खा की लत ने खा खा लिया है। तो हमारे घर में तो एक भी स्मार्टफोन हमने आज तक नहीं लिया और ना ही हम यूज़ करते हैं और ना ही हम चाहते हैं कि आगे हम करें। तो हमारे पास एक छोटा सा वो बटन फ़ोन है, उसी से हमारा काम चल जाता है। बाकी ये और चीज़ें हैं जैसे गैम्बलिंग, ड्रग अब्यूज़ और अल्कोहल, ये धूम्रपान करना और अश्लीलता के वीडियोस देखते रहना और फिर रॉक म्यूज़िक ज़्यादा सुनना, हार्ड रॉक की म्यूज़िक, और ये जो सट्टा बाज़ार में जो लोग खरीदते बेचते खरीदते बेचते आपको नज़र आते हैं, ये सारे लोगों की लोगों का जो दिमाग का वो होता है इमेजिंग, ब्रेन इमेजिंग जिसको कहते हैं, इलेक्ट्रोड्स डाल के स्कैन करके कंप्यूटर में बहुत सारे वैज्ञानिकों ने देखा है। ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये सारा संशोधन हो चुका है, रिसर्च हो चुकी है इस इस बारे में। उन सबका दिमाग एक ही तरह काम करता है, तो उनके दिमाग में वो डोपामीन, ऑक्सीटोसिन, सेरोटोनिन, नोरएपिनेफ्रिन और एंडोर्फिन, उनके लेवल्स, जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ, ये आप देखिए, ये सारे केमिकल्स हैं। ये पांचों केमिकल्स कभी लो लेवल पे, कभी हाई लेवल पे, ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे सेक्रीट होते रहते हैं।
तो इस वजह से लोगों को वो ऊट पटांग, उनका दिमाग ऊट पटांग चलने लगता है। तो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगी कि इसको कैसे ठीक किया जाए। धन्यवाद। एक महत्वपूर्ण बात मैं आपसे कहना भूल गई, ये जो आप देख रहे हैं ये ब्लू कलर में या फिर पर्पल कलर में, वो पार्ट प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स का एक पार्ट है, एक भाग है जो जिसका नाम डोर्सो लैटरल प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स होता है। और ये हमारे जीवन में एक रैशनल थिंकिंग या फिर पोस्टपोनिंग सेंस ग्रेटिफिकेशन, मतलब जब हम कोई काम करते हैं तो उस काम को आ, हम नहीं सोचते हैं कि अभी पूरा करना है आ, या फिर इसको छोड़ दें, और वो सेल्फ कंट्रोल नहीं होता है उनमें, सेंस ऑफ टाइम नहीं होता है, फोकस नहीं कर पाते हैं। ये इसी पार्ट के वजह से होता है। और ये पार्ट 25 या 26 में ही पूरी तरह संपूर्ण डेवलप होता है, बन जाता है, संपूर्ण वो बन जाता है सिर्फ 25 या 26 में। तब तक सब लोग, हम सब मनुष्य जाति उसका सही इस्तेमाल हम नहीं कर पाते हैं। तो इस वजह से बच्चों को हमें मार्गदर्शन देना चाहिए। और इसीलिए हमारे पुराने ज़माने में 25 तक ब्रह्मचर्य का पालन करते थे आश्रमों में और गुरुकुलों में, पर आजकल ऐसा नहीं होता। 18 उम्र में ही उनको एक लीगल सर्टिफिकेट मिल जाता है कि हाँ भाई आप तो आप अडल्ट हो और आप कुछ भी कर सकते हो, अपनी ज़िंदगी को फ्रीडम में जी सकते हो, जो चाहे मन, आपका मन जो चाहे वो आप करो। तो ये चीज़ गलत है और इस वजह से ही बहुत सारी गलतियाँ लोगों से हो जाती हैं और बच्चे हमारे गलत रास्ते पर चलने लगते हैं। तो I hope कि भगवान जी हम सब का साथ देंगे और उनका आशीर्वाद हम सब पर बना रहेगा। धन्यवाद। तो जैसे कि आप सबने उस चार्ट में देखा कि ये सारी गलत चीज़ें जो कई लोग करते हैं उसके वजह से उनके मस्तिष्क पर असर पड़ता है। तो अभी आम, स्क्रीन की बात पे मैं आती हूँ और मैं आप सबको ये बताना चाहती हूँ कि ये जो ऑनलाइन क्लास का चक्कर है ये एक बड़ी साजिश हो रखी है हमारे कोविड के टाइम से। तो सरकार को हमारी परवाह तो है नहीं, हम ही को अपनी परवाह करनी पड़ेगी और अपने परिवार के बारे में हम ही को सोचना पड़ेगा, सरकार तो नहीं सोचने वाली है। तो इस वजह से आ, ये जो स्क्रीन का डैमेज है वो अधिकतर स्मार्टफ़ोन जो यूज़ करते हैं उन परिवारों में पाया जाता है। तो हमारे घर में तो कभी स्मार्टफ़ोन रहा ही नहीं, जैसे मैंने आपको पहले बताया। ये जो छोटा सा बटन फ़ोन है इसी से हमारा काम चल जाता है। बाकी जो भी करना होता है हम लोग लैपटॉप पे कर लेते हैं, वो भी बहुत कम ही करते हैं। बट मेरे हस्बैंड तो आपको पता ही है कि वो IT में काम कर रहे थे, तो उसका प्रभाव भी उनके ऊपर बहुत ज़्यादा पड़ा था और उनको याददाश्त का प्रॉब्लम रहा है और कई सारी चीज़ें, एसिडिटी, सर दर्द, ये सब बहुत कुछ होता रहा मेरे हस्बैंड को और मुझे भी, because मैं भी यूट्यूब में आ, कुछ चीज़ें ढूंढती थी आ, तो बच्चों के पढ़ाई के लिए ऑनलाइन करना पड़ता था मुझे। इस वजह से आ, मुझे भी ये सारे प्रॉब्लम्स फेस करने पड़े थे। तो आ, रही बात वीडियो गेमिंग की, वो तो हमारे परिवार ने कभी किया ही नहीं, क्योंकि भगवान की कृपा से मुझे पहले ही पता चल गया था कि ये सारी चीज़ें दिमाग पर बहुत बुरा असर डालती हैं। पर मुझे डिटेल में ये नहीं पता था कि जो नॉर्मल हम लोग सर्फ करते हैं या फिर कुछ इन्फॉर्मेशन ढूंढते हैं, उस वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। आ, मुझे इसका पता ही नहीं था जब तक मैंने खुद वो चेंजेस अपने आप में ऑब्ज़र्व नहीं किए। तो पहले मैं बहुत ऑर्गेनाइज थी, पर बचपन में नहीं थी। बाद में आफ्टर I got married मैं बहुत ऑर्गेनाइज थी और आ, मेरी याददाश्त बहुत स्ट्रॉन्ग थी। बट जैसे जैसे मैं यूट्यूब का प्रयोग करती रही या फिर इंटरनेट का प्रयोग करती रही फॉर लर्निंग समथिंग इंफॉर्मेशन, वैसे वैसे मेरी याददाश्त थोड़ी सी कम होने लगी और मैं अपने आप को, अपने आप में वो आत्मविश्वास खोने लगी। तो मुझे लगता है सब माताओं को इसके बारे में सोचना चाहिए और जो घर में बुज़ुर्ग हैं, बड़े बूढ़े लोग हैं, उनको ये अ, सोचना चाहिए कि हमारे स्मार्टफ़ोन के ऐसे हाथ में पकड़ के भजन देखो या कुछ भी देखो, एंटरटेनमेंट करो या फिर मैथ्स की पढ़ाई कर ली, ये सारी चीज़ें हमको करना बंद करना चाहिए। हमें पहले ज़माने में जैसे करते थे दादा दादी या फिर नाना नानी, वैसे रहना चाहिए। तो अगर आपको मेरी बात अच्छी लगी हो तो ठीक है, अगर अच्छी नहीं लगी हो तो आप मुझे क्षमा कीजिए, पर मैं सच तो मुझे बताने से अम, बताना ही पड़ेगा मुझे वो सच, इसीलिए मैंने आपको बताया। धन्यवाद।
और भी एक महत्वपूर्ण जानकारी जो मैं आपको देना चाहती हूँ वो ये है कि ये जो भी लत है ये इसीलिए लगती है क्योंकि हमारे ब्रेन में केमिकल्स होते हैं। ये सारे केमिकल्स जो आ, अगर ऊपर नीचे हो जाते हैं, जैसे मैंने आपको चार्ट के समय पे बताया था, तो आम, जब ये ऊपर नीचे हो जाते हैं तो हमारी हैबिचुअल वो रिवॉर्ड सर्किटरी बन जाती है। जैसे कि अभी मैंने एक क्लिक किया तो मुझे कुछ उसमें से आ, अच्छी चीज़ दिखाई दी और मेरा मन खुश हो गया, तो वो रिकॉर्ड कर लेता है कि भाई वाह क्या बात है, खुश हो गए हम लोग। तो इस खुशी के वजह से हम बार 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 वही चीज़ करते हैं। इसीलिए जो लोग वीडियो भी बनाते हैं ना, वो बार बार वीडियो इसीलिए बनाते हैं क्योंकि उनको खुशी मिलती है। बट ये जो वीडियो जो हम बनाते हैं, अगर कैमरा बेस्ड बना रहे हैं तो तब तक ठीक है, बट अगर आप सारा कुछ टेक्निकली बना रहे हो तो उसमें भी दिमाग ख़राब हो सकता है। जैसे कि ये ऐप ले लिया, वो ऐप वहाँ से इंस्टॉल किया, तो ये सारा भी एडिक्टिव होता है। और जो गैम्बलिंग होती है, जुआ, सट्टा बाज़ार, पैसा लगाना, और उन लोगों को अगर जितना भी वो पैसा लगाएंगे ना, सपोज़ अगर वो मान लो कि वो पैसे को बर्बाद कर रहे हैं और जीत नहीं रहे हैं, सिर्फ हार रहे हैं, तभी भी वो करेंगे, क्योंकि उनके दिमाग में जो ब्रेन का केमिकल होता है वो एक्स्ट्रा सेक्रेट होता है। जब एक्स्ट्रा सेक्रेट हो हो के वो ब्रेन रिकॉग्नाइज नहीं कर पाता है कि बस अभी हम खुश हैं या नहीं हैं, तो उन उस ब्रेन के जो जो उस मस्तिष्क की फंक्शनिंग होती है, जो काम करने की क्षमता होती है, वो ठप हो जाती है। तब उस ब्रेन को ये लगता है कि अभी अभी मुझे और जीतना है, और जीतना है। जब हार रहे हैं तो भी ऐसे लगता है कि अरे ये तो, ये तो कुछ भी नहीं है, मैं तो कुछ हारा ही नहीं हूँ अभी तक, अभी बहुत है, अभी बहुत है। तो जैसे कि पांच पांडवों ने द्रौपदी को भी रख दिया था जुए पे, तो इस तरह हो जाता है दिमाग। तो अच्छे खासे अच्छे भले इंसान का दिमाग खराब हो सकता है, और ये तो हम लोग ऑर्डिनरी पीपल हैं, हमारा कैसे नहीं खराब होगा। तो प्लीज़ आप थोड़ा सा सोचिए मैं जो कह रही हूँ, और आप ये जानिए कि मेरे को मुझे बहुत सारे पेरेंट्स ने कांटेक्ट किया है उनके गेमिंग बच्चों को हेल्प करने के लिए। तब मैंने सोचा अरे ऐसा कैसे हो सकता है, इतनी इतनी लत हो सकती है क्या। तो जब डीप मैंने सोचा तो ये तो कॉफ़ी वाल कॉफ़ी पीने वालों को भी ऐसी ही लत होती है, टीवी देखने वालों को भी यही लत होती है। केबल टीवी, जो केबल टीवी के एडिक्ट होते हैं वो आप पूछ लीजिए अपने बड़े बूढ़ों से पूछ लीजिए कि अगर उनको चूज़ करना पड़े कि केबल बंद कर दें हम, आप हमारे पास आ जाइए, वो ज़रूर नहीं आएंगे। ये मैं अपने खुद के माता पिता और या फिर आ, मेरे इन लॉज के बारे में आपसे आपसे बता रही हूँ। अगर मैं उनसे कहती कि ये हो चुका भी है कि हम लोग टीवी नहीं चलाएंगे तो they would say कि नहीं, तो केबल के बिना तो हम आपके पास कैसे आएँ। तो ये लत जो है अपनों को पराया कर देती है और परायों को अपना समझती है, पर ऐसा होता नहीं है। ये वर्चुअल वर्ल्ड है। जैसे आप मुझे देख रहे हैं, आप वर्चुअली देख रहे हैं। जब आप मेरे पास यहाँ पर आएंगे, मेरे घर आएंगे, मुझसे बातचीत करेंगे, तभी आपको अपनापन महसूस होगा। जब यहाँ पर मैं आपसे बोल रही हूँ तो आपको लगेगा कि हाँ ये तो अपने लोग हैं, पर ऐसा नहीं होता है। जो रियल होता है वही रियल होता है, जो वर्चुअल होता है वो तो सिर्फ वर्चुअल होता है। अब हर कोई तो नहीं यहाँ आ सकता है ना, और मैं भी हर किसी के पास तो नहीं आ सकती ना, तो मुझे मेरे परिवार के पास रहना है, जैसे आपको अपने परिवार के पास रहना है। तो बस आज के लिए मैं इतना ही बोल सकती हूँ। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।